नमस्कार मैं सचीन और आप देख रहे हैं बिहानुई एक्सप्रेस आएए देखते हैं क्या है इस वक्त बिहानुई एक्सप्रेस पर खास खबर हासनपूरा पर्खंट पर्मुक के परतिनीली नुमान उर्फ ककु ने राज़त नेता तेजस्भी यादो पर जमकर हमला बोला उन्होंने कहा कि तेजस्भी यादो तनासाही हो गए हैं और पैसे लेकर टिकट का बितरन करते हैं उन्होंने कहा कि जब लालो यादो पार्टी क करना सुरू कर दिया है तब से उनके ताना साही की कारण पार्टी की स्थितिक खराब होते जा रही है आए सुनते हैं नुमान और कक्कु ने और क्या क्या कहा पार्टी को खतमे करके लो मानेगा देखिए स्री सलंद कुमार आप जेडिकर करता थे उनको सस्पेंड कर दिया गया वही सेम काम करा करते हैं समझेल sironu देटें उनके ऴिबीपक्स में चुना लडऻाते एं तो क्या पार्टी की ने।या अलहा उछ इमसे बेटा पूत्र के लिए अलहिए पार्टी के सिधान्त है- इस सिधान्तिक पार्टी गई अ रह नहीं करेकरता को पहासए- पार्टी के में भीकुः पैसा करे पैसा चाहिए उसके बाद लड़का जो टिकट दिया जा रहा है उसे कोई मतलम नहीं जनता चाहती है या नहीं चाहती है यह उनलों का अब देखिए एक और चीज़ सुन लिए पार्टी को तो बुरा लगेगा है क्योंकि हम पार्टी में हैं तो हम बोलेंगे गलती अगर कोई करेंगा तो हम बोलेंगे लालू परसाज थे तो हम लोगे सुप्रीमों और सीम थे बहुत हद ठीक था फिर कुछ दिन के लिए उन पर कोई दिकत आई तो रावडी देवी थी वह भी हम मालनेते हैं कि हमारी पर्टी की सुप्रीमों की पत्नी हम सुप्रीकार कर रहा हैं उसके बास से प्रति पक्ष के लिडर तेसी यादो डिपी सीम रहते हैं वह डॉक्र मख़हमद साहाब धीन को Nτιतीज कुमार लेकर तिहाड भेज रहे है उनके पास इतना भी सब्द कुछ बोला जाए क्या यह पार्टी के लिए उनका क्या इस्तिथी बना है और आज तक नहीं पार्टी सोच रहिए कि साभदीन की सोच्छा कि नाम नई लेगा तो मेरा जैकार हो जाएगा सहबदीन एक पर्सन है, वो आदमी करECarty से जुड़ा हुआ है, वो आदमी करेकर्ता से जुड़ा हुआ है, वो आदमीं पैसा के लालची नहीं है, और चार्ट एंपी रहते हुए, वो आदमी कुछ लुटा है, कस लुटा है, नहीं, वो करECarty कर लीडर है और हम लोग आज आक रोज में आकर साहब दीन साहिब से बेगर उनके परिवार से बेगर पुछे हुए अगर टीकट कोई बैग डर से पैसा दे कर ले लेता है हम उस परतियासी को हम स्युक्यार नहीं करता है क्या माला जाया कि आर्क राज़त जो है मुस्लिम शहुदाय और मुहम्मद शाहुदीन को सिर्फ वोट बैंक के लिए इस्तमाल करती है यह तो वह लोगा परिवारे संज़ेगा और 2020 अगर यह रहा तो 2020 में और इससे बुरा होने वाला है क्योंकि अभी बहुत सारे करेकरता ह है वह समझ नहीं रहें बात को ठीक है अगर अगर ऐसे सुधार नहीं आया हमारे आर्जेडिक पार्टी में कि करकरता को ठीकट नहीं दिया जाएगा अभी से भी सलेंदर जी कुछ बिगड़ा नहीं है और नहीं पार्टी के बिगड़ा है आज उसको उमेश सिंकों बैठा पार्टी एक जूट है कोई दिक्रत नहीं है करकरता हम लोग फिर से वहीं है क्या दिक्करत है